का सही इस्तेमाल करें। सब्सक्राइब दबाकर बेल आइकन दबाना ना भूलें।
ਲੱਕ ਵਿੱਚ ਗੇੜੀ ਸੁੱਟੀ ਹਾਲੀਵੁੱਡ।
तो हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बढ़िया एंड सेफ हो गए अपने घरों में। तो गाइज आज का जो वीडियो होने वाला है थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है मेरे और वीडियोस से, क्योंकि मैं जो अभी तक वीडियो बनाता हूँ अपने चैनल पे, अभी तक मैंने सिर्फ बजट और कम प्राइस में पीसी बताया है आपको, बहुत ही बढ़िया। बट आज का जो पीसी होने वाला है वो होने वाला बहुत ही हैवी एंड बहुत ही ज्यादा अच्छा गेमिंग के लिए, क्योंकि इस पीसी में हमें जो देखने को मिलता है Windows 10 pro, sixteen GB RAM, A M D Ryzen 5 processor, बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर होता है एंड बहुत ही एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीज इसमें देखने को मिलता है। तो आज इस वीडियो में बात करूंगा क्यूरो की तरफ से आने वाला बेसिक गेमिंग पीसी। बेसिक इसका नाम है बट ये है नहीं बेसिक, बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। पूरा वीडियो को जरूर से जरूर देखिएगा। एंड अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैं पीसी से ऐसे रिलेटेड लाता रहता हूं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा सब्सक्राइब करने में एंड आपको फायदा ही होगा, क्योंकि अगर आपको कोई पीसी परचेज करना है तो मैं वीडियो बताऊंगा, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो अच्छा रहेगा, इसलिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, मैं बताता हूं इस पीसी के बारे में।
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need.
तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता देता हूँ, ये जो पीसी है वो अमेज़न पे अवेलेबल है एंड इसका प्राइस जो है वो 45 के है। बट प्राइस के हिसाब से मैं बताऊं तो ये पीसी बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि अभी मैं बताता हूं कुछ इसके कॉन्फ़िगरेशन। सबसे पहले कॉन्फ़िगरेशन बताने से पहले मैं बता देता हूं इसका लुक। लुक जो है इसका बहुत ही बढ़िया है। आगे से इसका जो फ्रंट लुक है वो ब्लैक कलर का इसका कलर है एंड उसके आगे स्ट्रिप लाइट लगा हुआ है जो कि इसे अमेजिंग लुक देता है एंड वो रेडिएंट कलर से रहता है एंड चेंज होते रहता है। तो ये हो गया। एंड साइड में एक साइड इसका ब्लैक कलर का कवर है एंड दूसरे साइड जो है ट्रांसपेरेंट ग्लास लगा हुआ है, जिसके कारण उसके आप अंदर के पार्ट्स देख सकते हो, जो इसकी अच्छा लगता है। फैंस चलते रहता है ग्रेडियंट लुक का, वो बहुत ही बढ़िया लगता है। तो ये हो गया लुक। लुक वाइज से बहुत ही बढ़िया, 45 के के मामले में बहुत ही बढ़िया। तो ये बता दिया। एंड अब आते हैं इसके कॉन्फ़िगरेशन पे एंड स्पेसिफिकेशन भी इसका अच्छा होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं, कोई भी इंपॉर्टेंट जो होता है पीसी में वो होता है सबसे ज्यादा प्रोसेसर कितना बढ़िया है पीसी का। तो मैं बताता हूं, इसमें जो प्रोसेसर हमें देखने को मिलता है वो AMD Ryzen 5 processor देखने को मिलता है। अगर मैं पूरा बताऊं नाम प्रोसेसर का, AMD की तरफ से आने वाला Ryzen 5 3400G processor का पूरा नाम है। एंड मैं बात करूं अगर प्रोसेसर में 4 कोर 8 थ्रेड्स देखने को मुझे मिला, जो कि बहुत ही बढ़िया होता है एंड इससे बहुत ज्यादा फास्ट चलता है। एंड मैं अगर इसके प्रोसेसर स्पीड की मैं बात करूं तो 4.4 GHz का प्रोसेसर स्पीड है, जो कि बहुत ही ज्यादा है। एंड ये मैं बताऊं बहुत ज्यादा तो नहीं बोल सकता हूं, बट बेस्ट है अपने हिसाब से। ये जो पीसी है ना, इतना अच्छा आपको फास्ट काम करने में हेल्प करेगा, क्योंकि प्रोसेसर ही इतना बढ़िया है। तो प्रोसेसर का डिटेल मैं बता दिया। एंड अगर मैं बात करूं सेकंड इसके रैम कितना है, तो रैम में भी ये पीछे नहीं है, क्योंकि रैम की मैं बात करूं तो इसमें सिक्सटीन जीबी का रैम दिया गया एंड DDR4 RAM है। DDR4 बहुत ही बढ़िया रैम होता है एंड इसका सिक्सटीन जीबी है, तो इसमें आपको कोई भी ऐसा वर्क नहीं है जो इसमें नहीं होगा। मतलब पैसा अगर लगा तो पैसा वसूल इसमें दिया गया है रैम भी। एंड अगर थर्ड में बात करूं जो सबसे इंपॉर्टेंट आपको लगता है ग्राफिक्स कार्ड गेमिंग के लिए, तो मैं बताता हूं इसमें जो हमें ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिलता है वो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड ही रहता है। AMD का राइजन 5 का ही ग्राफिक्स कार्ड इंटीग्रेटेड रहता है। ग्राफिक्स कार्ड का जो मॉडल है इसका वो है वेगा 11, जो कि बहुत ही बढ़िया होता है एंड AMD Ryzen 5 के साथ ही आता है। एंड मैं बात करूं इसकी स्पीड की तो इसमें 1245 GHz का इसका स्पीड है, जो कि इसका ग्राफिक्स कार्ड का स्पीड है, प्रोसेसर का अलग एंड इसका अलग। एंड इस पे आपको गेमिंग में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला, आपको अलग से ग्राफिक्स कार्ड ऐड नहीं करना है। ये जो प्राइस लेगा उसमें ही आपको बवाल ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिलेगा, जिसपे कि आप G T A five full H D four K तक खेल सकते हो फुल रिजोल्यूशन में। फोर के सपोर्टेड पीसी है, ये मैं पहले बता देता हूँ। एंड उसके बाद जी टी ए 5 बोल दिया, PUBG भी चलेगा आपका, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं, फ्री फायर भी चलेगा, वीडियो एडिटिंग कर सकते हो, ग्राफिक्स डिजाइनिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो ये मैं बता दिया इसका तीनों डिटेल। एंड अगर मैं चौथी डिटेल की बात करूँ, इसमें जो स्टोरेज हमें देखने को मिलता है वो हार्ड डिस्क जो है वन टीबी का है एंड इसके साथ साथ हार्ड डिस्क तो दिया ही है और एसएसडी कार्ड भी देखने को मिलता है, जो कि एसएसडी कार्ड में बताऊं एक सौ बीस जीबी का है, जो कि इसे और फास्ट बना देता है। एंड एसएसडी कार्ड जो होता है ना, कंप्यूटर जैसे आपका स्टार्ट होता है या फिर बंद होता है तो देखते होंगे कोई कोई पीसी में बहुत टाइम लग जाता है, बट एसएसडी कार्ड अगर आपके पीसी में रहता है तो बहुत फास्ट हो जाता है। जैसे क्लिक किया शटडाउन पे, ऐसे लोड हुआ एंड बंद हो गया, तो ये कितना अच्छा लगता है। तो ये हुआ एसएसडी कार्ड का फायदा एंड इसमें एसएसडी कार्ड भी है। और मैं बात करूं इसमें एच डी ऑडियो भी है, H D video quality, H D क्या फोर के है, इसमें वीडियो क्वालिटी सपोर्टेड है फोर के, आप जैसे आपका डिस्प्ले रहेगा तो बढ़िया से बढ़िया चल जाएगा। तो ये मैंने सारा इसका डिटेल बता दिया। एंड मैं बात करूं इसमें विंडोज कौन सा देखने को मिलेगा, तो विंडोज 10 प्रो है, जो कि अभी लेटेस्ट विंडोज 10 का प्रो वर्जन आया है, बहुत ही बढ़िया है। एंड आपको इसका ट्रायल वर्जन नहीं, फुल वर्जन है लाइफ टाइम के लिए। एंड इसके साथ साथ कुछ आपको बेसिक सॉफ्टवेयर्स भी देखने को मिलेंगे विंडोज 10 के, जैसे कि इसमें M S WordPad, M S Excel है, ये सब जो होते हैं, क्रोम, VLC media player, ये सब इसमें प्री इंस्टॉल्ड आएगा एंड आपको इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है, आप इसे बढ़िया से यूज कर सकते हो। अगर मैं लास्ट ओपिनियन की बात करूं, मेरे ओपिनियन की कि आपको ये पीसी परचेज करना चाहिए या नहीं, तो मैं बताना चाहूंगा अगर आप अफोर्ड कर सकते हो ये फिफ्टी के तक तो आपके लिए तो ये बेस्ट है, क्योंकि बेस्ट क्यों है, लुक बढ़िया है और सब जो इसका ग्राफिक्स है ये सब है, डिटेल जो है वो सब बहुत बढ़िया है, कोई भी प्रॉब्लम मुझे नहीं लगता इसमें आपको होने वाला है। अगर लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो एंड लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके एक बार देखना इस पीसी को। इतना देर तक अगर देख लियो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना, मैं ऐसे ही वीडियोस लाते रहता हूँ। तो लगभग सारा कुछ बता दिया। एंड एक बात और, अगर आपको कोई पीसी परचेज करना है तो प्लीज एक बार हमारे चैनल जरूर विजिट करें, क्योंकि मैंने बहुत सारा पीसी का रिव्यू किया कम से कम एंड ज्यादा से ज्यादा दाम का, एंड बहुत बढ़िया से समझाया कि कौन सा पीसी आपको लेना चाहिए कौन सा नहीं, क्या प्रॉब्लम होता है। अगर हमारा वीडियोस आप देखते हो तो आपको समझ में आ जाएगा, एक बार जाके जरूर से जरूर देखें। तो बस बता दिया मैं, एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बहुत मैं ऐसे वीडियो बनाता हूँ। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।